दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं Urmilesh. अपने देश के हिंदी भाषी क्षेत्र में इन दिनों भावना आहत बिरादरी, इसका दायरा काफी बढ़ रहा है। जिधर देखिए उधर भावना आहत होने की खबरें आ रही हैं और लोगों पर आरोप लग रहे हैं। कुछ पर मामले भी दर्ज हो जा हो जा रहे हैं, कुछ की गिरफ्तारियाँ भी हो रही हैं। भावना आहत की जो गूंजें हैं वो नीचे से ऊपर तक अदालतों में भी उठ रही हैं। अभी हाल ही में 8 जुलाई को भारत सरकार के एएसजी यानी एडिशनल सॉलिसिटर जनरल साहब की एक टिप्पणी में भी भावना या धार्मिक भावना आहत होने की चर्चा हुई। ये मामला Alt News के मोहम्मद जुबैर की जमानत की याचिका पर सुनवाई के दौरान सामने आया। चूँकि इस हफ्ते की ये बहुत बड़ी खबर थी, अखबारों ने भी पहले पेज पर चलाया, टीवी पुरम में भी इसको लेकर काफी कवरेज हुआ, इसलिए पहले हम उस खबर पर नजर डालते हैं कि वो खबर क्या है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने 8 जुलाई को मीडिया और मीडिया पर्सन से जुड़े दो मामलों की सुनवाई की और फैसला भी सुनाया। अवकाशकालीन बेंच के माननीय न्यायमूर्तियों इंदिरा बनर्जी और जेके माहेश्वरी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के बारे में एक फर्जी खबर चलाने वाले जी news के एंकर rohit ranjan को बड़ी राहत देते हुए किसी भी राज्य की पुलिस द्वारा उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी। छत्तीसगढ़ में दायर एक एफआईआर, वहाँ भी भावना आहत हुई होगी। छत्तीसगढ़ में दायर एक एफआईआर और रायपुर की कोर्ट के वारंट के सिलसिले में छत्तीसगढ़ पुलिस उन्हें हिरासत में लेने दिल्ली एनसीआर आई हुई थी। कुछ दिनों पहले यूपी स्थित नोएडा की पुलिस और छत्तीसगढ़ पुलिस के बीच में rohit ranjan को अपने शिकंजे में लेने या अपने अधिकार में लेने की को लेकर जबरदस्त रसाकशी हुई। लगभग वैसी ही जैसे कुछ समय पहले एक कथित आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर पंजाब, हरियाणा और पता नहीं कई जगहों की पुलिस में इसी तरह की नोकझोंक हुई थी। बहरहाल रोहित को नोएडा पुलिस ने अपनी तरफ से हिरासत में ले लिया और शाम को जमानत भी मिल गई। छत्तीसगढ़ पुलिस उन्हें तब से तलाश रही थी, लेकिन वो फरार बताए गए थे। कम से कम मीडिया में यही खबरें आ रही थीं। अब सुप्रीम कोर्ट से rohit ranjan को राहत मिल गई है, काफी बड़ी राहत। लेकिन मशहूर जो फैक्ट चेकर Alt News के संस्थापक सह संचालक जुबैर, वो इतने भाग्यशाली नहीं रहे। 8 जुलाई को भी माननीय सुप्रीम कोर्ट की इसी बेंच ने उनके मामले में सुनवाई की और यूपी के सीतापुर में दर्ज केस में पाँच दिनों की सशर्त जमानत दे दी। स्थानीय कोर्ट ने जुबैर को चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज रखा था। यह मामला एक ट्वीट को लेकर है, जिसमें उन्होंने कुछ लोगों के बारे में कुछ टिप्पणियाँ की, जिसकी हम बाद में चर्चा करेंगे। लेकिन इस जमानत के बावजूद जुबैर रिहा नहीं हो सके। क्यों? क्योंकि दिल्ली में उन पर एक अलग केस पहले से दर्ज है, जिसके तहत उन्हें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में रखा गया था और इस मामले में कोई जमानत नहीं मिली। तो ये हुई न्यायालय के फैसले की संक्षिप्त संक्षिप्त जानकारी, जिसे आप सब अब तक अखबारों, वेबसाइटों पर पढ़ चुके होंगे। लेकिन HafteKiBaat का हमारा जो मुद्दा है वो कोर्ट में चली सुनवाई के दौरान भारत सरकार के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता जी और additional solicitor general S V Raju साहब, इन लोगों की जो जुबैर को जमानत दिए जाने की उनकी जो याचिका थी उस पर जो टिप्पणियाँ आईं, खासकर जो देश के एक बहुत वरिष्ठ अधिवक्ता हैं कोलिन गोंजाल्विस, उनके दलीलों को काटते हुए जो कुछ बातें, कुछ खास टिप्पणियाँ की गईं सरकारी पक्ष की तरफ से, वो बहुत दिलचस्प है। सरकारी पक्ष इस केस को कितनी अहमियत दे रहा है, इसका संकेत दोस्तों इस बात से भी मिलता है कि हमारी केंद्र सरकार के दो दो वरिष्ठ विधि अधिकारी यानी भारत सरकार के 8 जुलाई को क्रमशः यूपी राज्य और यूपी पुलिस, खासकर जाँच अधिकारी, उनकी तरफ से जुबैर की जमानत याचिका के विरुद्ध कोर्ट में उतर पड़े थे। ये कोई साधारण घटना नहीं है, असाधारण घटना है कि एक पत्रकार को जेल में बनाए रखने की कितनी कोशिश कर रही है हमारी सरकार या हमारी सरकारें, जबकि दुनिया के कई ऐसे देश जिनके बारे में कहा जाता है कि उनके यहाँ डेमोक्रेसी ज़्यादा मैच्योर है, यूरोपीय देश, वह भी कह रहे हैं कि एक पत्रकार को इस तरह से जेल में रखना वाजिब नहीं है। जो भी माने कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि ऐसे पत्रकार को जिसने कोई संज्ञेय अपराध नहीं किया है, उस पर कुछ विचारात्मक किस्म के आरोप हैं जिनकी पड़ताल अभी बाकी है। सुनवाई के दौरान दोस्तों एएसजी एसवी राजू की बातें जितनी मार्के की थीं, उससे ज्यादा मुझे तो कम से कम हैरत अंगेज लगी। अब एक उदाहरण देखिए।
उन्होंने कहा, मैं कोट कर रहा हूं, मैं अपनी ओर से किसी का नाम नहीं ले रहा हूं, कोर्ट में जो कहा गया है उसको मैं हूबहू उद्धृत कर रहा हूं, बस एक ही फर्क है कि अंग्रेजी का हिंदी है। वहां कहा गया कि bajeang muni एक सम्मानित महंत हैं, सीतापुर में एक धार्मिक नेता हैं जिनके बड़े अनुयायी हैं। जब आप एक धार्मिक नेता को नफरत फैलाने वाला कहते हैं तो यह समस्या पैदा करता है। यहां यह बताना जरूरी है कि कुछ समय पहले जुबैर ने अपने ट्वीट में bajeang muni के एक वीडियो को ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने एक समुदाय विशेष की महिलाओं के बारे में बहुत आपत्तिजनक टिप्पणियां की थीं और वो टिप्पणियां, वो वीडियो सार्वजनिक सर्कुलेशन में है। जुबैर ने उनके वीडियो को ट्वीट किया, साथ में टिप्पणी भी की और पुलिस से कहा कि इनके खिलाफ कार्रवाई जरूर की जानी चाहिए। उन्होंने सीतापुर पुलिस को खास तौर पे टैग किया था। कॉलिन गोंजाल्विस ने कोर्ट में ये बात कही। सीतापुर पुलिस के जांच अधिकारी की तरफ से पेश हुए राजू साहब यानी एएसजी, उन्होंने कहा कि जुबैर के खिलाफ आईपीसी की धारा 295 ए और 153 ए के तहत मामले दर्ज हैं। जुबैर ऐसे ट्वीट करके हिंसा भड़काने वाली कार्रवाई कर रहे थे। एएसजी ने यह भी कहा कि बजरंगी बाबा के बड़ी संख्या में अनुयायी हैं। ध्यान दीजिएगा, बजरंगी बाबा के बड़ी संख्या में अनुयायी हैं और जुबैर उन अनुयायियों की धार्मिक भावना को भड़का रहे हैं। आ गई ना बात भावना की। तो एक धार्मिक नेता, वो कह रहे हैं, एक धार्मिक नेता तो घृणा फैलाने वाला, एक धार्मिक नेता को घृणा फैलाने वाला वो बता रहे हैं। इस पर गोंजाल्विस ने कहा कि राष्ट्रीय महिला आयोग भी उत्तर प्रदेश के डीजीपी से उक्त व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर चुका है। इस बारे में उन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट का खास तौर पे हवाला दिया। दूसरी तरफ एसजी तुषार मेहता ने तो यहां तक कह दिया कि जुबैर के मामले में इस बात की जांच की जानी चाहिए कि कहीं वो किसी ऐसे सिंडिकेट का हिस्सा तो नहीं जो इस तरह के ट्वीट करके देश को अस्थिर कर रहा है। हालांकि एसजी ने यह भी कहा कि जिन लोगों ने नफरत वाले भाषण दिए उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है, कोई भी उनका बचाव नहीं कर रहा है।
कोर्ट की इस प्रोसीडिंग को हमने लाइव लॉ नाम का नामक एक ऐसी वेबसाइट से लिया है दोस्तों, जो आमतौर पे, जो मैंने कोट किया है, जो आमतौर पे जिस वेबसाइट को कानूनी मामलों की रिपोर्टिंग में प्रामाणिक माना जाता है। भारत सरकार के एएसजी ने जुबैर की याचिका का विरोध करते हुए एक कथित सम्मानित धार्मिक महंत के बारे में जो भी विशेषण यूज किए हैं, सबसे पहले तो वो कानून की भाषा नहीं हो सकती। दूसरी बात कि उक्त महंत के विरुद्ध यूपी में पहले से मामला लंबित है, वो 13 अप्रैल को गिरफ्तार भी किए गए थे और उसी महीने में वो जमानत पर छूटे भी। बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट में अगर एएसजी कह रहे हैं कि सीतापुर के, और याद रखिएगा जो एएसजी साहब अपीयर हो रहे हैं कोर्ट में, वो किसकी तरफ से? पुलिस की तरफ से, जांच अधिकारी की तरफ से। वो कह रहे हैं कि सीतापुर के अमुक धार्मिक महंत सम्मानित धार्मिक नेता हैं और उनके विरुद्ध कार्रवाई की मांग वाले ट्वीट से महंत के अनुयायियों की धार्मिक भावना आहत होगी, तो फिर सीतापुर पुलिस या यूपी शासन ऐसे कथित धार्मिक नेता के उसके विरुद्ध पहले से लंबित मामलों में कार्रवाई कैसे करेगा? अगर सरकार के विधि ऑफिसर अगर वो ये कह रहे हैं तो फिर कार्रवाई कैसे होगी जो ऑलरेडी केसेज लंबित हैं उनके खिलाफ? तो क्या ये माना जाए कि उक्त महंत के खिलाफ जो मामले लंबित हैं उनमें कानून अपना काम नहीं करेगा, कानून कोई कदम नहीं उठाएगा, क्योंकि इससे उनके अनुयायियों की भावना आहत हो सकती है? एक सवाल है मेरा, अगर ये पैटर्न बन जाता है या बन गया तो भाई ये तो गजब की बात होगी, और गजब की बात भी नहीं होगी, ये तो किसी धार्मिक महंत, चाहे वो किसी भी धर्म का हो या धार्मिक प्रतिनिधि, वो गजब का प्रिविलेज यानी विशेषाधिकार उसको मिल जाएगा। तो क्या ये माना जाए कि भविष्य में अब किसी महंत या धार्मिक प्रतिनिधि को उसके किसी संभावित कदम के लिए कभी कोई मामला नहीं बनाया जाएगा, क्योंकि इससे लोगों की धार्मिक भावना आहत हो सकती है कुछ लोगों की। फिर सिख, मुस्लिम, ईसाई, बौद्ध या जैन, क्या इन सभी धर्मों से जुड़े उनके कथित धार्मिक प्रतिनिधियों को भी ये प्रिविलेज मिलेगा? अभी तो सरकार के प्रतिनिधि ये कह रहे हैं। ये बात इस तरह, ये इस तरह के जो निष्कर्ष अगर निकाला जाए तो ये बातें वहां से शुरू होती हैं जो एसजी साहब कह रहे हैं। और एसजी साहब जो कह रहे हैं, मैं समझता हूं कि चूंकि वो सरकार के विधि प्रतिनिधि हैं, इसलिए बहुत इसको गंभीरतापूर्वक लिया जाना चाहिए। दोस्तों, ये अकेला मामला नहीं है। हिंदी भाषी क्षेत्र में इन दिनों धार्मिक भावना से आहत होने वाली मानसिकता की बाढ़ सी आ गई है। वो अपने ऐसे उफान पर पहले कभी नहीं थी।
जब देखिए तब किसी न किसी शहर में, किसी सूबे में किसी न किसी की भावना आहत हो जा रही है। कभी धार्मिक भावना, कभी निजी भावना। फिर क्यों ना हमारी सरकार और संसद इस बारे में एक सुनिश्चित कानून बना बना दे और उसका राष्ट्रव्यापी प्रचार करा दे कि कब और किन किन वजहों से कुछ लोगों की भावना आहत होगी। इससे दूसरों को अपना बचाव करने में, यानी किसी की भावना के आहत करने के अपराध से बचने में आसानी हो जाएगी। और हम और हमारे प्यारे देश और सरकार को इस महान काम के लिए शांति का नोबेल प्राइज भी मिल सकता है कि हमारे यहाँ भावना आहत होने का दायरा फिक्स करके अनावश्यक अशांति से समाज को कैसे बचाया जा रहा है। दोस्तों, मैं यकीनन कह सकता हूँ कि भावना आहत होने के मौजूदा उफान में भाव, जो भावना आहत जो एक बिरादरी का इतना जो फैलाव अपने मुल्क में हो रहा है इस वक्त, अगर आज के दौर में Swami Vivekananda, doctor B R Ambedkar, Rahul Sankrityayan, अगर इस तरह के लोग आज होते, आज और वही लिख रहे होते जो उन्होंने अपने जीवन में लिखा है, या वही बोल रहे होते जो उन्होंने अपने जीवन में बोला है, यानी उनके व्याख्यान, उनकी किताबें, अगर वो आज लिखी जाती, आज बोला जाता उनका व्याख्यान, तो निश्चित रूप से वह गिरफ्तार होते, जेल में होते, जमानत नहीं मिलती और बहुत बुरा उनका हाल होता। ये मैं चूंकि तीनों लेखकों को, तीनों मनीषियों को, तीनों विद्वानों को मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है, इसलिए ये बात आधिकारिक तौर पे कह सकता हूँ, प्रामाणिक तौर पे कह सकता हूँ कि उनकी उनकी बातों में, उनके लिखे में ऐसी बहुत सारी बातें आ जाएंगी जो आज का भावना आहत जो समाज है, भावना आहत समूह एक जो पैदा हुआ है, उसकी भावना तो बहुत बुरी तरह आहत हो जाएगी और वो गिरफ्तार हो जाएंगे। तो हम ऐसे दौर में रह रहे हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।